जोधपुर के अंदर कांग्रेस ने अपना जिला प्रमुख बना लिया है। इसके अलावा जयपुर में अपना जिला प्रमुख गंवा दिया है। बात अगर की जाए भरतपुर की, सिरोही की, जयपुर की BJP का कब्जा है। जोधपुर, सवाईमाधोपुर और दौसा में कांग्रेस का कब्जा और जयपुर में जिस तरीके से कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है, यह कुछ वक्त तक टीस करेगा, क्योंकि जहां आप जीत गए थे, जिस जिले पर आप अपना कब्जा रख सकते थे, वहां ऐसी कौन सी रणनीतिक चूक रही जिसकी वजह से जीता हुआ गढ़ BJP के हाथों में चला गया। रमा देवी, जैकी और ये वो नाम है जिनके जरिए जीता हुआ गढ़ हार गई कांग्रेस। हालांकि कहा यह जाता है कि हार कर जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं, लेकिन आज कह सकते हैं हार कर जीतने वाले को BJP कहते हैं। जयपुर के अंदर कुछ ऐसा नजर आया। कांग्रेस आरोप लगा रही है खरीद फरोख्त के। कहा जा रहा है कि खरीद फरोख्त की गई, हॉर्स ट्रेडिंग की गई और उसके जरिए जो जनता का बहुमत था, जो जनता का मैंडेट था, उसको दरकिनार करते हुए BJP ने गलत तरीके से अपना जिला प्रमुख बनाया। लेकिन फिर सवाल दूदू पर होंगे, जहां BJP बहुमत के अंदर थी लेकिन वहां प्रधान जो है वो कांग्रेस का बना है, तो क्या वहां पर भी हॉर्स ट्रेडिंग हुई? क्या वहां पर भी खरीद फरोख्त हुई? दरअसल दोनों तरीके से यह कहा जा सकता है कि अंत में जो कुर्सी पर बैठेगा वही विजेता कहलाएगा। और आज जिस तरीके से जिला प्रमुख के परिणाम सामने आए, ऐसा लग रहा था कि चार दो का परिणाम रहेगा, यानी कि चार जिला प्रमुख कांग्रेस के बनेंगे और दो जिला प्रमुख BJP के बनेंगे। BJP के पास जो बहुमत था वो दरअसल भरतपुर का था और इसके अलावा सिरोही का था, लेकिन जयपुर में खेला हुआ और इस तरीके से आंकड़ा तीन तीन का पहुंच गया। अब बात करते हैं प्रधान की, क्योंकि पंचायत समिति के भी चुनाव हुए। प्रधान के अंदर यकीनन कांग्रेस BJP से कहीं आगे है, क्योंकि जिस तरीके के परिणाम सामने आए, अठहत्तर प्रधान बनने हैं, उनमें से माना जा सकता है कि पचास से ऊपर संभावना है कि कांग्रेस अपने प्रधान बना ले। कुछ जगहों पर क्रॉस वोटिंग हो सकती है, कुछ जगहों पर कांग्रेस के प्रत्याशी हो सकता है कि BJP को वोट कर दे या BJP के पाले में ही चले जाएं, लेकिन फिर भी प्रधान के तौर पर कांग्रेस BJP से कहीं आगे नजर।
ये बड़े बड़े दावे करते थे, लेकिन जितने जनप्रतिनिधि हैं उन्होंने निरपेक्ष तरीके से सरकार के खिलाफ मैंडेट दिया। दिखता था कि दो सौ जिला परिषद की सीटों में केवल वो निन्यानवे के फेर में पड़े रहे और एक सौ एक लोग उनके खिलाफ थे। ये तय हो गया था कि हम लोग जिला परिषद में खासतौर पर राजधानी की जिला परिषद हमारी बनेगी। भरतपुर जहां पर हमें कमजोर बताया जाता था वहां हम लोग जीत।
satish poonia काफी हद तक खुश होंगे और उसके पीछे की दो वजह हो सकती हैं। पहली तो ये कि आमेर के अंदर जो प्रधान है वो BJP का बना है, आमेर उनकी विधानसभा सीट है। दूसरा, दो जगहों पर जिला प्रधान जिला प्रमुख बनाने की संभावनाएं थी, लेकिन तीन जगहों पर बनी और वो भी जयपुर के अंदर दिग्गजों को मात दी गई। इस वजह से भी satish poonia खुश हो सकते हैं, क्योंकि बतौर प्रदेश अध्यक्ष इसमें कोई दो राय नहीं कि चाहे राजनीति में रणनीति किसी भी तरीके की हो, अंत में जो परिणाम होता है उस पर सबकी नजर होती है। लेकिन अब हम आपको सुनाते हैं एक ऐसा बयान जो शायद मुझे लगता है कि जल्दबाजी में दिया गया बयान, ओवर एक्साइटेड होकर दिया गया बयान। हालांकि अगर ये परिणाम उस तरीके के होते जिस तरीके का डॉक्टर satish poonia ने दावा किया था, तो फिर इस तरीके की विक्ट्री बनती थी, इस तरीके का जश्न बनता था। लेकिन हम आपको सुना रहे हैं कि जोधपुर को लेकर शायद उनके पास या तो गलत सूचना पहुंच गई थी या फिर वक्त से पहले उन्होंने रिएक्ट कर दिया था। जोधपुर को लेकर BJP प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर satish poonia किस तरीके से जश्न मना रहे थे और क्या कुछ कह रहे थे, ये सुपर एक्सक्लूसिव सुनिए।
मुझे जोधपुर का अपडेट मिला है जहां पर कांग्रेस की उम्मीदवार जो बहुत इस तरीके से मानी जाती थी वो हार गई। मुझे लगता है इससे ज्यादा कोई आनंद का विषय नहीं हो सकता। मुझे जोधपुर का अपडेट मिला है जहां पर कांग्रेस की उम्मीदवार जो बहुत इस तरीके से मानी जाती थी वो हार गई। मुझे लगता है इससे ज्यादा कोई आनंद का विषय नहीं हो सकता। मुझे जोधपुर का अपडेट मिला है जहां पर कांग्रेस की उम्मीदवार जो बहुत इस तरीके से मानी जाती थी वो हार गई।
चलिए, प्रदेश अध्यक्ष हैं, वो हो सकता है उनके पास जल्दबाजी में कोई अपडेट आया हो या फिर अपडेट सुनने में गलतफहमी हो गई हो।
मुझे लगता
जयपुर के अपडेट को शायद वो जोधपुर का समझ बैठे हों और इसलिए रिएक्ट कर गए हों। लेकिन यह भी सच है कि जोधपुर के अंदर अंतर बहुत ज्यादा नहीं था। सैंतीस सीटें थी, BJP ने सोलह जीती थी, कांग्रेस ने सत्रह जीती थी, तीन निर्दलीय थे, एक अन्य था। ऐसे में हो सकता है उनके पास जो कैलकुलेशन है वो शायद इस तरीके का हो कि निर्दलीय शायद उनके साथ आ रहे हों, या फिर मुन्नी गोदारा और लीला मदेरणा के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट नजर आ रहा था शायद उससे वो ये सोच रहे थे कि कांग्रेस में क्रॉस वोट हो जाएगा। लेकिन परिणाम सबके सामने है।
लीला मदेना इक्कीस मतों के साथ जीती हैं, यानी कि तीन निर्दलियों का समर्थन उनको मिला है, सत्रह उनके खुद के थे, एक अन्य जिन्होंने उनको वोट दिया है। और इसलिए मुझे लगता है कि जो रिएक्शन आया वो थोड़ा जल्दबाजी में आया हुआ रिएक्शन था। बहरहाल चुनाव परिणामों के दौरान ऐसा नजर आता है। वो तस्वीरें भी हमने देखी हैं विधानसभा चुनाव के दौरान, जब परिणाम पूरा होने से पहले जश्न शुरू हो जाता था, मिठाइयां बढ़ जाती थी और अंत में चंद वोटों से प्रत्याशी जो जश्न मना रहा होता था वो हार जाता था। शायद कुछ ऐसा यहां पर हुआ है। लेकिन इसके अलावा अगर बात की जाए तो जयपुर में BJP की रणनीति काम करती हुई नजर आई। सिरोही के अंदर जिस तरीके से BJP ने क्लीन स्वीप किया है वो भी बेहतरीन रहा, क्योंकि इक्कीस जिला परिषद की सीटों पर इसे BJP सत्रह पर जीती और जो संयम लोढ़ा एक दौर में कुछ महीने पहले निर्दलियों की अगवानी करते हुए नजर आ रहे थे, वो अपने ही विधानसभा क्षेत्र के अंदर कांग्रेस को जिता नहीं पाए। हालांकि अब उसके पीछे का कारण क्या होगा यह मंथन का विषय है, क्योंकि कई निर्दलीय प्रत्याशी ऐसे हैं जहां कांग्रेस हार गई है। इस तरीके के आरोप टिकटों के बंटवारे के दौरान भी लगे थे, संगठन की तरफ से लगाए गए थे, कांग्रेस संगठन की तरफ से लगाए गए थे कि संगठन को कमजोर करने की कोशिश की जा रही है और जो टिकटें बटी हैं वो दरअसल निर्दलियों के कहने पर की जा रही है और उसके जरिए कांग्रेस का संगठन कमजोर होगा, निर्दलीय मजबूत होंगे। शायद कांग्रेस के संगठन ने ही इन परिणामों के जरिए दर्शाने की कोशिश की है कि अगर कांग्रेस के सिंबल निर्दलियों के हिसाब से बांटे जाएंगे तो परिणाम कुछ इस तरीके के आएंगे। यह मंथन का विषय है कांग्रेस के अंदर। लेकिन तीन तीन का आंकड़ा जरूर रहा। जयपुर की बात की जाए, सिरोही की बात की जाए और भरतपुर, ये BJP के कब्जे में, दौसा, जोधपुर और सवाई माधोपुर ये कांग्रेस के कब्जे में। जगत सिंह ने क्या कुछ कहा, भरतपुर जिला प्रमुख वो बन गए हैं, अचानक से आए, उन्होंने पर्चा दाखिल किया, चुनाव लड़ा और जब चुनाव लड़ रहे तो उसी दौर में माना जा रहा था कि वो सीधा जिला प्रमुख के लिए चुनाव लड़ रहे हैं। आज वो जिला प्रमुख बन गए हैं। इक्यानवे साल के उनके पिता हैं नटवर सिंह, एक दौर में विदेश मंत्री रहे हैं। वो यकीनन आज खुश होंगे, हालांकि उनकी तबीयत थोड़ी नासाज है, लेकिन जैसे परिणाम पहुंचा होगा वो बेहद खुश होंगे। जगत सिंह से जब फर्स्ट इंडिया ने एक्सक्लूसिव बातचीत की, उन्होंने क्या कुछ कहा ये सुनिए।
भरतपुर के नए जिला प्रमुख बन चुके हैं, जगह से उनसे बात करें। सर बहुत बहुत बधाई फर्स्ट इंडिया परिवार की तरफ से आपको।
धन्यवाद साहब, thank you.
Sir एक नई जिम्मेदारी भरतपुर की आपको सौंपी है, एक बड़े मार्जिन जो अट्ठाईस मेंबर आपके साथ नजर आए, क्या कहना चाहोगे?
साहब ये तो जनता का प्यार है और जो सदस्य जीत के आए हैं, मैं सदैव मैं और भारतीय जनता पार्टी इन, इन, इनकी ऋणी रहेगी। और हमारे भारतीय जनता पार्टी के जो सदस्य थे वो तो पार्टी के थे, वो तो हमारे साथ चल नहीं थे, पर हम पूर्ण बहुमत से बस दो ही वोटों से रह गए। और फिर जो अन्य दल के जो सदस्य जीत के आए, फिर वो हमारे पास आए, उन्होंने हमारे में आशा जताई और उन्होंने अपनी इच्छा जाहिर की कि हम आपके साथ चुनाव में रहना चाहते हैं और आने वाले पांच साल हम आपके साथ रहना चाहते हैं, इसलिए कि हमें भी आपसे बहुत उम्मीद है। तो ये बड़ी खुशी की बात है कि कांग्रेस के भी आए, इंडिपेंडेंट आए, बसपा के भी उम्मीदवार आए और हम साथ साथ चलेंगे। और आज मैं नहीं मैं बिल्कुल नहीं मान रहा जो कांग्रेस के जो थे जिन्होंने मुझे वोट दिया है या बसपा के थे उन्होंने मुझे वोट दिया है, निर्दलीय ने मुझे वोट दी, वो सब BJP में आज की तारीख में हमारे अट्ठाईस BJP के सदस्य हैं।
सर जगत सिंह और चीफ, क्या समझे भरतपुर के नए चीफ होंगे आप?
चीफ काय की चीफ?
आपको कई लोग चीफ के नाम से पुकारते हैं।
चीफ नहीं, ऐसा मैं तो सुना नहीं वैसे।
नहीं सुना।
नहीं, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे भरतपुर के नए जिला प्रमुख जगत सिंह साहब। उन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि जनता के विकास के लिए वो हमेशा समर्पित रहेंगे। कैमरामैन रिंकू एलिजा के साथ रवि कटारा, फर्स्ट इंडिया, भरतपुर।
भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में भारतीय जनता पार्टी के का, कार्यकर्ता मौजूद हैं और कार्यकर्ता लगातार नारेबाजी कर रहे हैं भाजपा के समर्थन में और satish poonia के समर्थन में। आप देख सकते हैं कि प्रदेश अध्यक्ष satish poonia हमारे साथ।
मुझे जोधपुर का अपडेट मिला है, जहां पर कांग्रेस की उम्मीदवार जो बहुत इस तरीके से मानी जाती थी वो हार गई। मुझे लगता है इससे ज्यादा कोई आनंद का विषय नहीं हो सकता।
जयपुर और जोधपुर दोनों में
देखिए, राजधानी भी जीती और मुख्यमंत्री की राजधानी भी जीती, तो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के लिए इससे बड़ा तोहफा नहीं हो सकता। और ये मान लीजिए कि ये दो हज़ार तेईस के विजय रथ का आगाज हो चुका है।
कुल मिलाकर कहा जाए तो किस तरीके से आप लोगों ने रणनीति बनाई, लगातार आप बता रहे तीन दिन तक जागते रहे, संवाद करते रहे और इसमें इस पूरे माहौल में सबसे ज्यादा आवश्यकता होती है कार्यकर्ताओं को जोश में लाना और कार्यकर्ताओं को अपना टास्क देना। कौन कौन से ऐसे कार्यकर्ता रहे जिनकी मेहनत रंग लाई?
ये इस तरीके के रणनीति और प्रबंधन का काम होता है जिसमें आदमी की नींद हराम होती है, जिसमें आदमी के धैर्य की परीक्षा होती है, जिसमें सबको सुनना होता है, जिसमें कार्यकर्ता को मोटिवेट भी रखना होता है और चौबीस घंटे आपको सजग होना होता है। मुझे लगता है सरकार सो रही थी, हम जाग रहे थे, इसलिए हम जीत गए।
कुछ कमी रही, कुछ कमी भी रही, कुछ कमी रही है क्या जिनको और सुधार करेंगे जिस तरीके से कल बयान दिया गया?
देखिए, स्वाभाविक तौर पर स्वाभाविक तौर पर हार होती है वो सबक देती है, और जब जीत होती है तो उससे चुनौती पैदा होती है। और मुझे लगता है कि इस जीत के पीछे भी और जहां हारे वहां की भी हम लोग समीक्षा करेंगे। और मुझे लगता है कि जो अजय Rajasthan का हमारा संकल्प है वो शुरू हुआ है।
मानकर चला जाए कि दो हज़ार तेईस से पूर्व की ये सेमीफाइनल था या फिर अभी उपचुनाव बाकी है?
देखिए, उपचुनाव में भी आप जिस तरीके से देख रहे हैं तो इसलिए उपचुनाव भी हमारे लिए चुनौती जरूर है, लेकिन मुझे पूरा भरोसा है कि अब भारतीय जनता पार्टी का विजयी रथ शुरू हो गया, अब ये रुकेगा नहीं।
तो आप खुद भी तमाम Rajasthan में इस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को जागरूक करेंगे क्योंकि अब जीत है ये जाहिर कर रही है।
देखिए, बिल्कुल सही बात है और मैं बार बार कह चुका हूं कि भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता ये उसकी ताकत है, उसका प्राण है और वो कार्यकर्ता इतना सजग है कि वो किसी भी षड्यंत्र का, किसी कुचक्र का, किसी मशीनरी का जवाब देने में सक्षम है।
डॉक्टर satish poonia, उनको आप सुन रहे थे। फैक्चुअली थोड़ी सी दिक्कतें सामने आई क्योंकि शायद उनके पास इंफॉर्मेशन सही नहीं थी, लेकिन फिर भी ठीक है। अंत में परिणाम की अगर बात की जाए तो तीन तीन का आंकड़ा है। भरतपुर के अंदर एक बड़ा उलटफेर नजर आया क्योंकि BJP के पास बहुमत का आंकड़ा भी नहीं था। सत्रह पर BJP रुक गई थी, कांग्रेस चौदह पर थी, बसपा के दो थे, निर्दलीय चार थे। यानी कि कहा जा सकता है कि पूरे तरीके से निर्दलीय और बसपा के हाथ में सत्ता की चाबी थी। जिला प्रमुख कौन बनेगा यह तय होना था, लेकिन कमाल की बात यह है कि इसके अलावा कांग्रेस के जो प्रत्याशी थे उन्होंने भी जगत सिंह को वोट कर दिया, यानी कि कांग्रेस के अंदर भी क्रॉस वोटिंग होती हुई नजर आई। एक